दोस्तों, भोलेनाथ और माता पार्वती के विवाह समारोह को पूरी दुनिया महाशिवरात्रि के तौर पर मनाती है। इस बार भी फाल्गुन मास की चतुर्दशी पर महापर्व का संयोग बन रहा है और मान्यता है कि इस पर्व के अवसर पर अगर कोई व्यक्ति कोई भी मुराद मांगता है तो भोलेनाथ उस पर अपनी कृपा जरूर बरसाते हैं। अगर आप भी जीवन में कठिनाइयों से जूझ रहे हैं तो महाशिवरात्रि के इस पावन पर्व पर आपको क्या करना चाहिए, आइए मिलकर जानते हैं। अगर तो आपका व्यापार या फिर व्यवसाय बहुत ज्यादा परेशानियों में चल रहा है तो धतूरे को हल्दी में डुबोकर शिवरात्रि की रात 12 बजे भगवान शिव के आगे चढ़ाएं और फिर 5 से 10 मिनट बाद उस धतूरे को उठाकर एक लाल कपड़े में बांधकर ओम नमः शिवाय मंत्र पढ़ें और उस कपड़े को बांधकर व्यापार वाली जगह पर या फिर तिजोरी वाली जगह पर रख दें। ऐसा करने से आपके व्यापार में निश्चित ही बढ़ोतरी होगी और सफलता आपके कदम चूमेगी। और दोस्तों, ये जो काम है ये सिर्फ आपको महाशिवरात्रि के दिन ही करना होगा, तभी आपका जीवन सुखी व सफल होगा। वहीं आप लिंग पुराण की माने तो इसमें बताया गया है, अगर किसी व्यक्ति को कोई बीमारी है या फिर वो ऐसे रोग से ग्रस्त है जो खत्म होने का नाम नहीं ले रहा, कोई वैद्य या फिर कोई चिकित्सा उस रोग को समाप्त नहीं कर पा रहा, तो साल में जो 12 शिवरात्रि आती हैं उनमें से किसी भी एक शिवरात्रि के दिन आप 7 धतूरे लें, उनमें से एक पर रोली, लच्छा और नारा लपेटकर और बाकी 6 धतूरे में हल्दी डालकर मंत्र उच्चारण करके उसे भोलेनाथ की जलाद्री के पास रखें। अब दोस्तों, आप पूछेंगे कि जलाद्री होती क्या है, तो मैं बता देती हूँ कि शिवलिंग के ऊपर कलश या फिर मटके से जो जल डालते हैं वह जल शिवलिंग को भिगोकर एक रास्ते से बाहर आता है और उसे ही जलाद्री कहा जाता है। इस जलाद्री के एक तरफ भगवान गणपति हैं और वहीं दूसरी तरफ कार्तिकेय हैं और भगवान शिव की छोटी पुत्री अशोक सुंदरी का स्थान माना गया है। वहीं इसके ऊपर का स्थान ऋषि भृगु का बताया गया है और वहीं इसके ऊपर जहाँ से जल गिरता है 5 पुत्रियां जया, विशारा, सुब्रवारी, दोताली और देवी का है। और कुछ इस तरह से भोलेनाथ का संपूर्ण परिवार शिवलिंग के पास ही निवास करता है। और फिर जब वह जल बहकर जितनी दूर तक जाता है वह सारा स्थानीय 33 करोड़ देवी देवताओं का हो जाता है। और दोस्तों, ऐसा भी कहा जाता है कि कभी शिवलिंग के उस जलाद्री को नहीं लांघना चाहिए। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार अगर आप किसी भीषण बीमारी से ग्रस्त हैं तो इन्हें 7 धतूरों का ऐसे उपयोग करें। एक धतूरा गणेश जी के पास, एक भगवान के पास, एक अशोक सुंदरी के पास, एक शंकर जी के हस्त कमल के पास और एक धतूरा उसे जलाद्री के पास रख दें। फिर थोड़ी देर बाद सभी धतूरे इकट्ठे करके उन्हें बीमार पड़े आदमी के पास में रख दें। भगवान की कृपा से वो रोगी जल्दी ही स्वस्थ हो जाएगा। और दोस्तों, याद रहे कि ये कार्य भी आपको सिर्फ शिवरात्रि के दिन ही करना होगा। तो चलिए अब ये जानते हैं कि शिवरात्रि और महाशिवरात्रि क्या है। अब वैसे तो भोलेनाथ की पूजा करने के लिए कोई भी दिन शुभ ही होता है, लेकिन शिवरात्रि भगवान शिव का प्रतीकात्मक दिन माना गया है। इस दिन भोलेनाथ की खास पूजा अर्चना करने का विधान है। बता देते हैं कि सोमवार चंद्र से जुड़ा है। उस दिन इस पंथ में चंद्र के अनुसार ये सभी व्रत और त्योहार आते हैं। अब हर माह की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी को शिवरात्रि कहा जाता है, लेकिन फाल्गुन मास की चतुर्दशी पड़ने वाली शिवरात्रि को महाशिवरात्रि कहा जाता है, जिसे पूरे देश में हर्ष उल्लास के साथ मनाया जाता है। शिवरात्रि ऐसा महा उत्सव है जिसमें हम सभी मानते हैं कि शिव का ही अंश है और उनके संरक्षण में है। ऐसा माना जाता है कि संसार की शुरुआत में इस दिन आधी रात में भोलेनाथ जी का ब्रह्मा से रुद्र के रूप में बदलाव हुआ था। वहीं ईशान संहिता में बताया गया है कि फाल्गुन कृष्ण चतुर्दशी की रात आदिदेव ईश्वर शिष्य करोड़ों सूर्यों की तरह प्रभाव वाले एक लिंग रूप में प्रकट हुए थे। वहीं ज्योतिष शास्त्र की माने तो फाल्गुन कृष्ण चतुर्दशी में चंद्रमा सूर्य के करीब होता है। ये वो समय होता है जब चंद्रमा का शिव रूपी सूर्य के साथ योग मिलन हो, इसलिए ये सब शिव puja के लिए उत्तम माना गया है। इस दिन भगवान भोलेनाथ और माता पार्वती का विवाह हुआ था, इसलिए रात में शंकर जी की बारात भी निकाली जाती है। शिवरात्रि के पूरे दिन व्रत किया जाता है और रात के समय puja कर फलाहार किया जाता है। वहीं उसके अगले दिन सुबह तिल, खीर और बेलपत्र का हवन करके ये व्रत खत्म किया जाता है। अब दोस्तों आप पूछेंगे कि शिवरात्रि की puja कैसे करें, तो आइए अब वो भी बताते हैं। सबसे पहले इस पावन दिन सुबह जल्दी उठकर नहा लें। इसके बाद साफ कपड़े पहने, पहले भोलेनाथ के सामने बैठकर हाथ जोड़कर महाशिवरात्रि व्रत की प्रतिज्ञा लें। फिर बेलपत्र, फूल, दीप और अक्षर से शंकर जी की puja करें और उन्हें फल या फिर मिठाई का चढ़ावा लगाएं। इसके बाद शिवलिंग में चंदन का लेप लगाकर पंचामृत से स्नान करवाएं। फिर कुछ समय तक ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। साथ ही दोस्तों शिव जी की puja करने के लिए गोबर के उपलों की आग जलाकर तिल, चावल और घी की मिली हुई आहुति देनी चाहिए। अंत में व्यक्ति व्रत पूरा करने के बाद ब्राह्मणों को खाना खिलाए या फिर दान करे। इससे भगवान आपकी सारी इच्छाएं पूरी करते हैं। बता देते हैं कि भारत के उत्तराखंड राज्य का त्रियोगी नारायण मंदिर ही वह पवित्र और विशेष पौराणिक मंदिर है जिसके अंदर सदियों से अग्नि जल रही है और इस पवित्र अग्नि को साक्षी मानकर भगवान शिव और माता पार्वती ने विवाह रचाया था। दोस्तों ये जगह रुद्रप्रयाग जिले में है और ऐसी मान्यता है कि भगवान विष्णु इस मंदिर में माता लक्ष्मी व भूदेवी के साथ विराजमान है। तो दोस्तों आज हमने जाना कि महाशिवरात्रि पर puja कैसे करनी चाहिए, साथ ही जाने कुछ ऐसे उपाय जो आपके जीवन में पड़ने वाली समस्याओं से आपको निकाल सकते हैं। तो आज की हमारी प्रस्तुति आशा करती हूँ आपको बहुत ज्यादा पसंद आई होगी। अगर आई है तो आप अपने सगे संबंधियों के साथ इसे जरूर साझा करें और हमारी वीडियो को देखते रहें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। हम मिलते हैं आपसे कल कुछ नई चीजों के साथ। धन्यवाद।